दोस्तो एक Lost Asteroid जो अपने Discovery के कुछी समय के बाद Astronomers की नजरों से गायब हो गया जब Astronomers की Radar ने इसे फिर डिटेक्ट किया तो इसकी Orbit को Study करके पता चला कि ये Asteroid बहुत जल्द हमारी प्रिच्वी के लिए शायद खत्रा बनने वाला है दोस्तों में बात कर रहा हूँ Asteroid 2007 FT-3 के बारे में जो इसी साल हमारी प्रिच्वी के साथ Closest Approach करने वाला है Asteroid FT-3 को साल 2007 में Astronomers ने डिसकवर किया था पर इसकी Low Luminous की वज़े से ये Asteroid Astronomers की नजरों से कहीं गायब हो गया पर कुछ दिनों के बाद जब इस Asteroid को फिर से एक बर डिटेक्ट किया गया तब जाके इस Asteroid की Orbit और Trajectory को स्टडी किया गया जिससे में पता चला कि Asteroid हमारी सूरज की परिक्रमा तक्रीबन 449 दिनों में कम्प्लीट करता है और इसी परिक्रमा के दुरान ये Asteroid साल 2024 के 5 October को हमारी प्रिट्वी के करीब आने वाला है ये Asteroid अभी तक्रीबन 64,000 मीटर पर आर की स्पीड से हमारी प्रिट्वी की और बर रहा है ये Asteroid का डायमेटर तक्रीबन 300 मीटर कैलकुलेट किया गया है वैसे तो ये Asteroid एक Potentially Hazardous Asteroid है पर इस Asteroid को Near Earth Object Studies की Community ने अपनी Risk List में शामिल नहीं किया है ये वस उन्ही Asteroid को सामिल करते है जिनकी Future में हमारी प्रिट्वी से टक्राने की एक Highly Possibility होती है Asteroid FT3 5th of October को हमारी प्रिट्वी से तक्रीबन 24.5 मिलियन किलिमेटर की दूरी से गुजर जाएगा जो सच में एक Safe Distance है पर ये Asteroid फिर से एक बार सिफ 6 सालों के बाद ही हमारी प्रिट्वी को दस्तक देने वाला है यानि कि इस Asteroid से हमारी प्रिट्वी को नियर फ्यूचर में कोई भी खत्रा नहीं है तो आज के लिए बस इतना ही आशकरते हैं कि आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी इस वीडियो को अंतक देखने के लिए सबका बहुत बहुत दिन्यवाद